पाठ चार संधि एवं संधिविच्छेद।
पढ़िए और समझिए। संधि जॉइनिंग संधि शब्द का अर्थ होता है मेल। कई बार कुछ शब्दों में दो ध्वनियों का उच्चारण परस्पर मिलकर एक हो जाता है। उदाहरण के लिए तथा तथा एव शब्दों का मेल होने पर तथा शब्द की अंतिम ध्वनि आ तथा एव शब्द की पहली ध्वनि ए परस्पर मिलकर ए हो जाती है और शब्द बनता है तथैव। देखिए संधि के कुछ और उदाहरण। एक, महा जमा ईश बराबर महेश, आ जमा ई बराबर ए। दो, हिम जमा आलय बराबर हिमालय, अ जमा आ बराबर आ। तीन, जगत जमा नाथ बराबर जगन्नाथ, त जमा न बराबर न। चार, तपः जमा बल बराबर तपोबल, अह जमा ब बराबर ओ। यहाँ पहले दो उदाहरणों में दो स्वरों का मेल हो रहा है तथा दोनों स्वरों में परिवर्तन हो रहा है। तीसरे उदाहरण में दो व्यंजनों का तथा चौथे में विसर्ग तथा व्यंजन ध्वनि का मेल हो रहा है तथा दोनों में पहली व्यंजन ध्वनि में परिवर्तन हो रहा है। इस तरह इस मेल के परिणाम स्वरूप या तो शब्द की पहली ध्वनि या दूसरी ध्वनि या दोनों ध्वनियों में भी परिवर्तन होता है। ध्यान रखिए, शब्दों में निकटतम ध्वनियों के बीच होने वाले मेल को संधि कहते हैं तथा संधि के परिणाम स्वरूप परस्पर मिलने वाली किसी एक अथवा दोनों ध्वनियों में कोई न कोई परिवर्तन अवश्य होता है। संधि विच्छेद डिसजॉइनिंग। दो ध्वनियों के मेल को तो संधि कहा जाता है। इसके विपरीत यदि किसी शब्द की ध्वनियों को अलग-अलग करके संधि से पहले वाली स्थिति में रख दिया जाए तो वह संधि विच्छेद कहलाता है। विच्छेद शब्द का अर्थ ही है अलग-अलग करना, जैसे नरेश बराबर नर जमा ईश, स्वागत बराबर सु जमा आगत, दुर्गम बराबर दुह जमा गम, रमेश बराबर रमा जमा ईश, संकल्प बराबर सम जमा कल्प, लोकोक्ति बराबर लोक जमा उक्ति।
ध्यान रखिए, संधि केवल दो ध्वनियों के बीच होती है, दो शब्दों के बीच नहीं। संधि होते समय मेल होने वाली ध्वनियों में परिवर्तन हो जाता है। यह परिवर्तन संधि का परिणाम होता है। यह परिवर्तन कभी पहली ध्वनि में होता है, कभी दूसरी में, तो कभी दोनों में। संधि कभी तो दो स्वरों के बीच होती है, कभी दो व्यंजनों या एक व्यंजन और एक स्वर के बीच तथा कभी विसर्ग और व्यंजन के बीच। संधि की विपरीत प्रक्रिया संधि विच्छेद कहलाती है। संधि भेद प्रभेद। संधि तीन प्रकार की होती है। संधि के भेद: स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि। एक, स्वर संधि। दो स्वरों के मेल से किसी एक स्वर या दोनों स्वरों में जो परिवर्तन होता है वह स्वर संधि कहलाता है। जैसे शिव जमा आलय बराबर शिवालय, अ जमा आ बराबर आ, सप्त जमा ऋषि बराबर सप्त ऋषि, अ जमा रि बराबर अर, देव जमा इंद्र बराबर देवेंद्र, अ जमा ई बराबर ए, यदि जमा अपि बराबर यद्यपि, ई जमा अ बराबर य। स्वर संधि पांच प्रकार की होती है। स्वर संधि के भेद: दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि, अयादि संधि। एक, दीर्घ संधि। जब ह्रस्व या दीर्घ अ, इ, उ स्वरों के बाद क्रमशः ह्रस्व या दीर्घ अ, इ, उ स्वर आते हैं तो वे परस्पर मिलकर दीर्घ स्वर आ, ई, उ में बदल जाते हैं। इस तरह की संधि को दीर्घ संधि कहते हैं। देखिए उदाहरण। अ आ बराबर आ, अ जमा अ बराबर आ, चर जमा अचर बराबर चराचर, मत जमा अनुसार बराबर मतानुसार, योग जमा अभ्यास बराबर योगाभ्यास, परम जमा अर्थ बराबर परमार्थ, आ जमा अ बराबर आ, विद्या जमा अर्थी बराबर विद्यार्थी, सीमा जमा अंत बराबर सीमांत, रेखा जमा अंकित बराबर रेखांकित, यथा जमा अर्थ बराबर यथार्थ, ई ई बराबर ई, ई जमा ई बराबर ई। रवि जमा इंद्र बराबर रवींद्र। हरि जमा इच्छा बराबर हरीच्छा। कवि जमा इंद्र बराबर कवींद्र। अभि जमा इष्ट बराबर अभीष्ट। ई जमा ई बराबर ई। सती जमा ईश बराबर सतीश। रजनी जमा ईश बराबर रजनीश। मही जमा ईश बराबर महीश। जानकी जमा ईश बराबर जानकीश। उ ऊ बराबर ऊ। उ जमा उ बराबर ऊ। भानु जमा उदय बराबर भानुदय। गुरु जमा उपदेश बराबर गुरुपदेश। लघु जमा उत्तर बराबर लघुत्तर। सु जमा उक्ति बराबर सूक्ति। उ जमा ऊ बराबर ऊ। लघु जमा उर्मी बराबर लघुर्मी। सिंधु जमा ऊर्जा बराबर सिंधूर्जा। मधु जमा ऊष्मा बराबर मधुष्मा। सिंधु जमा उर्मी बराबर सिंधूर्मी। दो गुण संधि। अ आ स्वरों के बाद यदि ह्रस्व या दीर्घ इ, उ अथवा रि स्वर आते हैं तो उनके स्थान पर क्रमशः ए, ओ तथा अर हो जाता है। इसी को गुण संधि कहते हैं। देखिए उदाहरण। अ, आ जमा इ, ई बराबर ए। अ जमा ई बराबर ए। देव जमा इंद्र बराबर देवेंद्र। राज जमा इंद्र बराबर राजेंद्र। नर जमा इंद्र बराबर नरेंद्र। शुभ जमा इच्छा बराबर शुभेच्छा। आ जमा ई बराबर ए। महा जमा इंद्र बराबर महेंद्र। राजा जमा इंद्र बराबर राजेंद्र। यथा जमा इष्ट बराबर यथेष्ट। बाला जमा इंदु बराबर बालेंदु।
अ, आ जमा उ ऊ बराबर ओ। अ जमा उ बराबर ओ। पर जमा उपकार बराबर परोपकार। सूर्य जमा उदय बराबर सूर्योदय। हित जमा उपदेश बराबर हितोपदेश। वीर जमा उचित बराबर वीरोचित। आ जमा उ बराबर ओ। महा जमा ऊर्मी बराबर महोर्मी। गंगा जमा ऊर्मी बराबर गंगोर्मी। महा जमा ऊष्मा बराबर महोष्मा। दया जमा ऊर्मी बराबर दयोर्मी। अ, आ जमा री बराबर अर। अ जमा री बराबर अर। सप्त जमा ऋषि बराबर सप्तऋषि। राज जमा ऋषि बराबर राजश्री। ब्रह्म जमा ऋषि बराबर ब्रह्म ऋषि। देव जमा ऋषि बराबर देव ऋषि। आ जमा री बराबर अर। महा जमा ऋषि बराबर महर्षि। वर्षा जमा ऋतु बराबर वर्षऋतु। तीन, वृद्धि संधि। जब अ या आ के बाद ए ए स्वर आते हैं तो दोनों मिलकर ए हो जाते हैं और यदि ओ ओ स्वर आते हैं तो ओ हो जाता है। इस प्रकार की संधि को वृद्धि संधि कहते हैं। देखिए उदाहरण। अ, आ जमा ए ए बराबर ए। अ जमा ए बराबर ए। मत जमा ऐक्य बराबर मतैक्य। परम जमा ऐश्वर्य बराबर परमैश्वर्य। धन जमा ऐश्वर्य बराबर धनैश्वर्य। लोक जमा ऐश्वर्य बराबर लोकैश्वर्य। आ जमा ए बराबर ए। महा जमा ऐश्वर्य बराबर महैश्वर्य। माता जमा ऐश्वर्य बराबर मातैश्वर्य। अ आ जमा ओ ओ बराबर ओ। अ जमा ओ बराबर ओ। जल जमा औषधि बराबर जलौषधि। दंत जमा ओष्ठ बराबर दंतौष्ठ। परम जमा ओज बराबर परमौज। जल जमा ओध बराबर जलौध।
अ जमा औ बराबर औ। परम जमा औदार्य बराबर परमौदार्य। वन जमा औषधि बराबर वनौषधि। आ जमा औ बराबर औ। महा जमा औषध बराबर महौषध। महा जमा औदार्य बराबर महोदार्य। चार, यण संधि। जब ई ई के बाद इन दोनों से भिन्न कोई भी स्वर हो तो ई ई का य हो जाता है। उ उ के बाद इनसे भिन्न कोई भी स्वर हो तो उ उ का व हो जाता है तथा रि के बाद रि से भिन्न कोई स्वर हो तो रि का र हो जाता है। तब उसे यण संधि कहते हैं। देखिए उदाहरण। क, इ जमा अ बराबर य। यदि जमा अपि बराबर यद्यपि। अति जमा अधिक बराबर अत्यधिक। अति जमा अंत बराबर अत्यंत। गति जमा अवरोध बराबर गत्यवरोध। इ जमा आ बराबर या। वि जमा आप्त बराबर व्याप्त। अति जमा आचार बराबर अत्याचार। इति जमा आदि बराबर इत्यादि। अति जमा आवश्यक बराबर अत्यावश्यक। इ जमा उ बराबर यु. उपरी जमा उक्त बराबर उपयुक्त। प्रति जमा उपकार बराबर प्रत्युपकार। अति जमा उत्तम बराबर अत्युत्तम। अभि जमा उदय बराबर अभ्युदय। इ जमा उ बराबर यू. नि जमा ऊन बराबर न्यून। वि जमा उ बराबर व्यूह। इ जमा ए बराबर ये। प्रति जमा एक बराबर प्रत्येक। अधि जमा एता बराबर अध्येता। इ जमा ए बराबर ये। अति जमा ऐश्वर्य बराबर अत्यैश्वर्य। ई जमा अ बराबर य। देवी जमा अर्पण बराबर देव्यर्पण। नदी जमा अर्पण बराबर नद्यर्पण।
ई जमा आ बराबर या। सखी जमा आगमन बराबर सख्यागमन। देवी जमा आलय बराबर देव्यालय। ई जमा उ बराबर यु. नदी जमा उद्गम बराबर नद्युद्गम। सखी जमा उदय बराबर सख्युदय। ई जमा ऊ बराबर यू. नदी जमा ऊर्मी बराबर नद्यूर्मी। ई जमा ए बराबर ये। नदी जमा ऐश्वर्य बराबर नद्यैश्वर्य। देवी जमा ऐश्वर्य बराबर देव्यैश्वर्य। ख उ जमा अ बराबर व। सु जमा अल्प बराबर स्वल्प। सु जमा अस्ति बराबर स्वस्ति। उ जमा आ बराबर वा। सु जमा आगत बराबर स्वागत। गुरु जमा आदेश बराबर गुर्वादेश। उ जमा इ बराबर वी. अनु जमा इति बराबर अन्विति। अनु जमा इत बराबर अन्वित। उ जमा ए बराबर वे। अनु जमा एषण बराबर अन्वेषण। अनु जमा एषक बराबर अन्वेषक। उ जमा आ बराबर वा। वधू जमा आगमन बराबर वध्वागमन। भू जमा आदि बराबर भ्वादि। ग रि जमा अ बराबर र। मातृ जमा अनुमति बराबर मातृनुमति। पितृ जमा अनुमति बराबर पितृनुमति। रि जमा आ बराबर रा। पितृ जमा आज्ञा बराबर पित्राज्ञा। मातृ जमा आदेश बराबर मात्रादेश। रि जमा ई बराबर रि। पितृ जमा इच्छा बराबर पितृच्छा। पांच अयादि संधि।
ए, ऐ तथा ओ, औ के बाद यदि इनसे भिन्न कोई स्वर आता है तो ए का ऐ, ए का आय, ओ का अव तथा औ का आव हो जाता है, तब उसे अयादि संधि कहते हैं। देखिए उदाहरण। ए जमा अ बराबर अय, ने जमा अन बराबर नयन, शे जमा अन बराबर शयन, ओ जमा अ बराबर अव, भो जमा अन बराबर भवन, पो जमा अन बराबर पवन, औ जमा ई बराबर आवी, नौ जमा इक बराबर नाविक, ए जमा अ बराबर आय, गै जमा अक बराबर गायक, नै जमा अक बराबर नायक, औ जमा अ बराबर आव, प जमा अन बराबर पावन, प जमा अक बराबर पावक, औ जमा उ बराबर आवु, भौ जमा अक बराबर भावुक। दो, व्यंजन संधि। जब किसी भी व्यंजन ध्वनि के बाद कोई स्वर या व्यंजन आता है तो दोनों के मेल से जो परिवर्तन होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। जैसे जगत जमा अंबा बराबर जगदम्बा। व्यंजन त जमा स्वर अ बराबर त का द में परिवर्तन। सत जमा मार्ग बराबर सन्मार्ग। व्यंजन त जमा व्यंजन म बराबर त का न में परिवर्तन। व्यंजन संधि के कुछ प्रमुख नियम इस प्रकार हैं। एक, क, च, ट, त, प के बाद कोई भी सघोष ध्वनि स्वर या किसी वर्ग का तीसरा या चौथा व्यंजन जैसे ग, घ, ज, झ, ड, ढ, द, ध तथा ब, भ अथवा य, र, ल, व, ह व्यंजन आते हैं तो निम्नलिखित परिवर्तन होते हैं। क बराबर ग, च बराबर ज, ट बराबर ड, त बराबर द, प बराबर ब।
देखिए उदाहरण। क, ग, वाक जमा ईश बराबर वागीश, दिक जमा अंबर बराबर दिगंबर। च, ज, अच जमा अंत बराबर अजंत। ट, ड, षट जमा आनन बराबर षडानन, षट जमा दर्शन बराबर षडदर्शन। दो, वर्ग के पहले व्यंजन के बाद यदि नासिक्य व्यंजन न म आता है तो वर्ग का पहला व्यंजन अपने वर्ग के नासिक्य व्यंजन में इस प्रकार बदल जाता है। क बराबर ड़, च बराबर य, ट बराबर ण, त बराबर न, प बराबर म। देखिए उदाहरण। क, ड़, वाक जमा मय बराबर वाड्यमय, दिक जमा नाद बराबर दिर्नाद। ट, ड़, षट जमा मास बराबर षण्मास, षट जमा मुख बराबर षण्मुख। त, न, सत जमा मार्ग बराबर सन्मार्ग, जगत जमा नाथ बराबर जगन्नाथ। तीन, यदि त के बाद च छ हो तो च, ज झ हो तो ज, ट ड हो तो ट, ड ढ हो तो ड और ल व्यंजन आए तो ल में परिवर्तित हो जाता है। जैसे त जमा च बराबर च, उत जमा चारण बराबर उच्चारण, सत जमा चरित्र बराबर सचरित्र। त जमा छ बराबर छ, उत जमा छिन्न बराबर उच्छिन्न, जगत जमा छाया बराबर जगत छाया। चार, यदि त के बाद श व्यंजन आता है तो त का च हो जाता है तथा श व्यंजन छ में बदल जाता है। जैसे त जमा श बराबर छ, उत जमा शिष्ट बराबर उच्चिष्ट, हनुमत जमा शास्त्री बराबर हनुमत शास्त्री।
पांच, यदि त द व्यंजनों के बाद ह व्यंजन आता है तो त द का परिवर्तन द में तथा ह का परिवर्तन ध में हो जाता है। जैसे त जमा ह बराबर दध, उत जमा हार बराबर उद्धार, द जमा ह बराबर दध, पद जमा हति बराबर पद्धति। छह, अनुस्वार अंग के बाद जिस वर्ग का व्यंजन आता है अनुस्वार उसी व्यंजन के वर्ग का नासिक्य बन जाता है। जैसे अनुस्वार जमा क वर्ग बराबर ण, सम सम जमा गीत बराबर संगीत संगीत, सम सम जमा कल्प बराबर संकल्प संकल्प, अनुस्वार जमा च वर्ग य, सम सम जमा चय बराबर संचय संचय, सम सम जमा जय बराबर संजय संजय, अनुस्वार जमा ट वर्ग बराबर ण, कम कम जमा टक बराबर कंटक कंटक, पम पम जमा डित बराबर पंडित पंडित। ध्यान रखिए, अनुस्वार अंग जब शब्द के अंत में आता है तो हमेशा म बन जाता है। अतः सम को सम, अहम को अहम के रूप में लिखा जा सकता है। सम उपसर्ग का म अनुस्वार ही है। पंचमाक्षर के लिए अनुस्वार ही मानक माना जाता है। सात, अनुस्वार के म के बाद यदि य, र, ल, व, स, श, ह व्यंजन आते हैं तो अनुस्वार बिंदु के रूप में ही लिखा जाएगा, म वर्ण के रूप में नहीं। जैसे सम जमा योग बराबर संयोग, सम जमा रचना बराबर संरचना, सम जमा लाप बराबर संलाप, सम जमा वाद बराबर संवाद, सम जमा सार बराबर संसार, सम जमा शय बराबर संशय। आठ, यदि स व्यंजन के पहले अ आ के अलावा कोई अन्य स्वर आता है तो स का श हो जाता है। जैसे वि जमा सम बराबर विषम, परि जमा सद बराबर परिषद, सु जमा समा बराबर सुषमा, अभि जमा सेक बराबर अभिषेक। नौ, यदि री, र तथा श के बाद न व्यंजन आता है तो वह ण में बदल जाता है। जैसे परि जमा नाम बराबर परिणाम बराबर परिणाम। रि जमा न बराबर ऋण बराबर ऋण। तीन, विसर्ग संधि। विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन ध्वनि आने से विसर्ग में जो परिवर्तन होता है, उसे विसर्ग संधि कहते हैं। जैसे मनः जमा बल बराबर मनोबल, नमः जमा कार बराबर नमस्कार, तपः जमा बल बराबर तपोबल। विसर्ग संधि के कुछ नियम इस प्रकार हैं। एक, यदि विसर्ग से पहले अ स्वर हो और बाद में अ या किसी वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा व्यंजन हो अथवा य, र, ल, व, ह में से कोई भी व्यंजन हो तो विसर्ग का परिवर्तन ओ में हो जाता है। जैसे तपः जमा बल बराबर तपोबल, मनः जमा हर बराबर मनोहर, मनः जमा योग बराबर मनोयोग, अधः जमा पतन बराबर अधोपतन, सरः जमा वर बराबर सरोवर, वयः जमा वृद्ध बराबर वयोवृद्ध, तपः जमा भूमि बराबर तपोभूमि, यशः जमा दा बराबर यशोदा। अपवाद, पयः जमा पान बराबर पयः पान। दो, यदि विसर्ग से पहले अ, आ के अलावा कोई भी स्वर हो तथा बाद में किसी वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा व्यंजन हो अथवा य, र, ल, व, ह में से कोई भी व्यंजन हो अथवा कोई भी स्वर हो तो विसर्ग का परिवर्तन र में हो जाता है। जैसे निः जमा धन बराबर निर्धन, निः जमा मूल बराबर निर्मूल, दुह जमा उपयोग बराबर दुरुपयोग, दुह जमा वासना बराबर दुर्वासना, दुह जमा गुण बराबर दुर्गुण, निः जमा भय बराबर निर्भय। तीन, यदि विसर्ग के बाद च छ व्यंजन हो तो विसर्ग का श ट ठ व्यंजन हो तो श तथा त थ व्यंजन हो तो स हो जाता है। जैसे निः जमा चल बराबर निश्चल, निः जमा छल बराबर निश्चल। धनु जमा टंकार बराबर धनुषटंकार। चार। यदि विसर्ग के बाद स, श श व्यंजन हो तो विसर्ग या तो उसी रूप में बना रहता है या अपने आगे वाले व्यंजन में बदल जाता है। जैसे निः जमा संदेह बराबर निःसंदेह निसंदेह। दुह जमा शासन बराबर दुःशासन दुशासन। पांच। यदि विसर्ग के बाद र व्यंजन आता है तो विसर्ग का लोप हो जाता है और विसर्ग के पहले आने वाला ह्रस्व स्वर दीर्घ हो जाता है। जैसे निः जमा रोग बराबर नीरोग, निः जमा रस बराबर नीरस। छह। विसर्ग के बाद यदि क ख व्यंजन हो तो विसर्ग में कोई परिवर्तन नहीं होता। जैसे रजः जमा कण बराबर रजः कण, अंतः जमा करण बराबर अंतःकरण, प्रातः जमा काल बराबर प्रातः काल। अपवाद। नमः जमा कार बराबर नमस्कार, भा जमा कर बराबर भास्कर, पुरः जमा कार बराबर पुरस्कार। सात। यदि विसर्ग के पहले इ उ स्वर हो और विसर्ग के बाद क ख या प फ व्यंजन हो तो विसर्ग का श हो जाता है। जैसे निः जमा कपट बराबर निष्कपट, निः जमा फल बराबर निष्फल, दुह जमा कर्म बराबर दुष्कर्म, चतुः जमा पाद बराबर चतुष्पाद, निः जमा पाप बराबर निष्पाप, निः जमा कलंक बराबर निष्कलंक। आठ। यदि विसर्ग के पहले अ आ स्वर हो और बाद में कोई अ आ से भिन्न स्वर आए तो विसर्ग का लोप हो जाता है। जैसे अतः जमा एव बराबर अतएव। हमने सीखा दो निकटतम ध्वनियों के परस्पर मेल को संधि कहते हैं। संधि के परिणाम स्वरूप परस्पर मिलने वाली ध्वनियों में परिवर्तन या विकार होता है। यह परिवर्तन संधि का परिणाम है। संधि युक्त ध्वनियों को अलग-अलग करके उन्हें संधि से पहले की स्थिति में पहुंचाना संधि विच्छेद कहलाता है।
दो स्वरों के मेल से किसी एक स्वर या दोनों स्वरों में जो परिवर्तन होता है, वह स्वर संधि कहलाता है। व्यंजन के बाद किसी स्वर या व्यंजन के आने पर दोनों के मेल के परिणाम स्वरूप जो परिवर्तन होता है, वह व्यंजन संधि कहलाता है। जब विसर्ग का किसी स्वर या व्यंजन से मेल होता है तथा उसके परिणाम स्वरूप विसर्ग में जो परिवर्तन होता है, उसे विसर्ग संधि कहते हैं।